हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम स्टडी करेंगे Elizabeth Barrett Browning को। Elizabeth Barrett Browning Robert Browning की वाइफ थी। ये दोनों हस्बैंड वाइफ Victorian Era के सबसे पॉपुलर राइटर्स थे। ये एक बहुत ही फेमस कपल था। Robert Browning ड्रामेटिक मोनोलॉग लिखने के लिए जाने जाते थे और Elizabeth Barrett Browning mostly sonnets लिखा करती थी। तो Elizabeth Barrett Browning का जन्म 1806 में हुआ था डरहम में और इनकी डेथ हुई थी 1861 में फ्लोरेंस में। इनके फादर का नाम था एडवर्ड बैरेट, इनकी मदर का नाम था मैरी ग्राहम, इनके हस्बैंड थे Robert Browning, इनके बेटे का नाम था रॉबर्ट वाइडमैन बैरेट ब्राउनिंग, जिसको ये शॉर्ट में पेन बुलाया करते थे। और इनका एक कज़न था जिसका नाम था जॉन कैनियन। इन्होंने पोइटिक फील्ड में Elizabeth Barrett Browning की बहुत हेल्प की थी। Elizabeth Barrett Browning ने अपने पिता की इच्छा के खिलाफ जाकर के Robert Browning से शादी की थी और जब इनकी शादी का पता Elizabeth Barrett Browning की फैमिली को चला था तब उनकी फैमिली ने Elizabeth Barrett Browning से अपने रिश्ते ख़त्म कर दिए थे। इनके फादर ने इन इनकी प्रॉपर्टी से Elizabeth Barrett Browning को इविक्टेड कर दिया था। इनके ब्रदर्स ने भी इनके साथ बातचीत करना बंद कर दिया था। Elizabeth Barrett Browning Robert Browning से छः साल बड़ी थी। Elizabeth Barrett Browning के 11 सिबलिंग्स थे। ये टोटल 12 भाई बहन थे, जिनमें से सबसे बड़ी Elizabeth Barrett Browning ही थी। अपने कज़न जॉन कैनियन के द्वारा ही Elizabeth Barrett Browning literary society से इंट्रोड्यूस हुई। 1850 में विलियम वर्ड्सवर्थ की डेथ के बाद दो लोगों को कंसीडर किया जा रहा था पोएट लॉरिएट की पोस्ट के लिए। सबसे पहले नंबर पे Alfred Lord Tennyson, दूसरे नंबर पे Elizabeth Barrett Browning. लेकिन ये पोस्ट Alfred Lord Tennyson को मिली थी। आप ये बात पॉइंट में ध्यान रखिएगा कि विलियम वर्ड्सवर्थ की डेथ के बाद दो लोगों को कंसीडर किया जा रहा था पोएट लॉरिएट के लिए, जिनमें से एक Elizabeth Barrett Browning थी और दूसरे Alfred Lord Tennyson थे। लेकिन ये पोस्ट Alfred Lord Tennyson को गई थी। जो वीडियो मैंने Alfred Lord Tennyson के ऊपर बेस बनाया था, उस वीडियो में मैंने आपको बताया Alfred Lord Tennyson की हेल्प भी की थी किसी प्रिंस ने उनको पोएट लॉरिएट बनाने में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर लिंक आ रही है, आप क्लिक करके देख लीजिए। बैटल ऑफ मैराथन जो प्रिंट हुआ था 1820 में, Elizabeth Barrett Browning का फर्स्ट क्रिएशन था। जब Elizabeth Barrett Browning की डेथ हो गई थी, Elizabeth Barrett Browning की डेथ 1861 में हुई थी, तब इनके हस्बैंड मिस्टर ब्राउनिंग ने इनके लिए एक एपिटफ लिखा था जो था, O lyric love, half angel and half bird, frail life and aerial spirit. Elizabeth Barrett Browning mostly अपनी लव पोएम्स के लिए जानी जाती हैं। She wrote 44 sonnets in her notebook secretly. Elizabeth Barrett Browning ने 44 सोनेट्स सीक्रेटली अपनी नोटबुक में लिखे थे, जिनका पता मिस्टर ब्राउनिंग को भी नहीं था। उनकी शादी के तीन साल बाद मिस्टर ब्राउनिंग को वो सोनेट्स के बारे में पता चला था और उन्होंने इंसिस्ट किया था Elizabeth Barrett Browning को उनको पब्लिश कराने के लिए, लेकिन एलिजाबेथ मना करती थी। वो कहती थी ये काफ़ी प्राइवेट सोनेट्स हैं, लेकिन मिस्टर ब्राउनिंग के इंसिस्ट करने के बाद उन उन सोनेट्स को पब्लिश कराया गया था 1850 में। अब हम बात करते हैं Elizabeth Barrett Browning के फेमस वर्क्स के बारे में। सबसे पहले इनका वर्क आता है Sonnet from the Portuguese, जो 1850 में पब्लिश हुआ था। इसमें 44 लव सोनेट्स है और 43 नंबर पे है How do I love thee, जिसकी rhyming scheme line one to eight A B A B है और line nine to fourteen C D C D है। आयम्बिक पेंटामीटर का इसमें यूज हुआ है, एनाफोरा फिगर्स ऑफ स्पीच है। Sonnet from the Portuguese को Sonnet from the Portuguese इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक पोर्तुगीज ट्रांसलेटर की गाइडेंस में लिखा गया था। उसके बाद 44 नंबर पे एक और सोनेट आता है जिसका नाम है Thou hast brought me many flowers. तो ये दोनों Sonnet from the Portuguese के काफ़ी पॉपुलर सोनेट्स हैं। 43 नंबर पे है How do I love thee, 44 number पे है Thou hast brought me many flowers. The cry of the children जो 1842 में पब्लिश हुआ था, इसकी मेन थीम चाइल्ड लेबर है। 1843 में पब्लिश हुआ था एक मैगजीन में जिसका नाम था ब्लैक वुड्स मैगजीन। इसमें 13 स्टैंजा हैं। इसकी राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D E F E F. Wrote this work after reading a report on the employment of children in mines and manufactories. इस क्रिएशन को लिखने का आइडिया Elizabeth Barrett Browning को एक रिपोर्ट को पढ़ के आया था, जहां पे उन्होंने एम्प्लॉयमेंट के बारे में पढ़ा था, बच्चों के एम्प्लॉयमेंट के बारे में माइंस और मैन्युफैक्ट्रीज में। Aurora Leigh जो 1856 में पब्लिश हुआ था, एक एपिक नॉवल है, ब्लैंक वर्स में लिखा गया है। इसमें नाइन बुक्स अवेलेबल हैं। इस ये जो स्टोरी है इसकी सेटिंग है फ्लोरेंस, मेलबर्न में, लंदन में और पेरिस में। इन चार जगहों पर हमारी ये जो स्टोरी है, एपिक नॉवल है, ये यहाँ पर बेस है। अरोरा मेन हीरोइन है इस स्टोरी की और अदर हीरोइन है मरियाना एल। जॉन रस्किन ने अरोरा रे को the greatest long poem of the nineteenth century कहा है।
Considered to the women's version of Wordsworth the Prelude. इस इनकी जो बुक थी Aurora Leigh, इसी का विमेंस वर्जन विलियम वर्ड्सवर्थ ने एज अ द प्रेल्यूड लिखा है। और उनका ये क्रिएशन Elizabeth Barrett Browning का Aurora Leigh डेडिकेट है उनके कज़न जॉन कैनियन को। अब हम बात करते हैं Sonnet from the Portuguese के बारे में, जो लिखा गया था 1845 से 1846 के बीच में, पब्लिश हुआ था 1850 में, और ये 44 लव सोनेट्स का कलेक्शन है और Elizabeth Barrett Browning ने इसको अपने हस्बैंड मिस्टर ब्राउनिंग को डेडिकेट किया था। उसके बाद हम बात करते हैं Casa Guidi Windows अ पोम, जो 1851 में पब्लिश हुई थी। उनका ये जो क्रिएशन है ये शो करता है इटालियन फाइट फॉर इंडिपेंडेंस को। ये बेस हैगा Casa Guidi their literary house पर। ये एक हाउस था जहाँ पे राइटर्स रहा करते थे और जो Elizabeth Barrett Browning का सन है उसका जन्म भी यहीं हुआ था, उसी पर बेस है उनकी ये पोम। उनके दो और फेमस वर्क्स हैं, to George Sand a recognition, to George Sand a desire, who must no forget their womanhood. उनके जो दोनों ही क्रिएशंस हैं ये वुमनहुड से रिलेटेड हैं।